हेलो स्टूडेंट्स, ये मैंने आप लोगों को कल होमवर्क दिया था तो आप लोगों ने इसको कंप्लीट कर लिया होगा। अब आज हम लोग पढ़ेंगे subtraction can be done using fingers. Fingers का यूज करके हम लोग सब्ट्रैक्शन कैसे बनाते हैं, तो चलिए सीखते हैं। For example let's subtract three from eight. Eight में से थ्री को घटाना है, यानी एट माइनस थ्री। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, जो ग्रेटर नंबर आता है उतने फिंगर्स को निकालेंगे हम लोग। तो ये कितना है, एट, तो हम लोग एट फिंगर्स निकालेंगे। तो यहाँ पे देखिए इसमें फाइव और ये थ्री कितना हो गया, एट फिंगर्स। और बाकी के फिंगर को क्या करेंगे, फोल्ड कर लेंगे। फिर क्या करेंगे, इसमें से थ्री को घटाना है तो थ्री फिंगर को क्या करेंगे, फोल्ड कर लेंगे। तो अब कितना बचा, five fingers. One two three four five, तो कितना बच गया, फाइव। तो यहाँ पे देखिए eight minus three equals five. अब यहाँ पे देखिए सब्ट्रैक्ट द नंबर्स। अब इस नंबर जो ये दिया गया उसको सब्ट्रैक्ट करना है। तो सिक्स माइनस सिक्स है, तो सिक्स फिंगर निकालेंगे हम लोग। तो सिक्स में से सिक्स को घटाना है, तो क्या करेंगे, सिक्स को हम फोल्ड कर लेंगे सिक्स फिंगर्स को। तो कितना बचा, कुछ नहीं, यानी जीरो बचा। तो यहाँ पे हम क्या लिखेंगे, जीरो। अब एट माइनस फाइव है तो एट फिंगर्स निकालेंगे, उसमें से फाइव को हम फोल्ड कर लेंगे तो कितना बचेगा, थ्री। फोर माइनस वन है तो फोर फिंगर्स निकालेंगे, उसमें से वन को फोल्ड कर लेंगे तो कितना बच जाएगा, थ्री। तो इसी तरह से ये तीनों भी बनेगा, आप लोग बना लीजिएगा। यहाँ देखिए क्वेश्चन फोर में क्या है, मैच द करेक्ट आंसर। अब इसको पहले सब्ट्रैक्ट करना है, फिर नंबर से मैच करना है। तो फोर माइनस टू कितना होता है, टू, तो टू वाले नंबर से इसको मैच कर देंगे। सेवन माइनस सिक्स कितना होगा, वन, तो इसको वन से मैच कर देंगे। तो इसी तरह से आप लोग मैच कर लीजिएगा। क्वेश्चन फाइव में देखिए पुट ए टिक और ए क्रॉस, जो सही है उसमें ऐसा टिक लगाना है और जो गलत है उसमें क्रॉस का साइन देना है। तो थ्री माइनस वन क्या होता है, टू, तो ये सही है तो टिक लगा देंगे। Five minus two equals four, तो ये गलत है। फाइव माइनस टू क्या कितना होता है, थ्री होता है, तो ये गलत है, तो यहाँ पे क्रॉस का निशान देंगे। Eight minus four equals five, तो ये भी गलत है, तो यहाँ पे क्रॉस का साइन देंगे। तो इसी तरह से यहाँ तक आप लोग कंप्लीट कर लीजिएगा।